गालिब ये गल्ती हम बार-बार करते रहे धूल चहरे पर थी हम आईना साफ करते रहे अभी हाल की दो दिन पुरानी बात बता रहा हूँ मैं आपको तिलंगाना सीम साब ने बीसी बैकवर्ड कास्ट के जो आर्टीजान्स होते हैं कलाकार गार्नमेट के पाद बजट नहीं है फिर भी इतने तंग हालात में बीसी आर्टीजान्स कलाकारों के लिए पांच सो करोड उपर रिडिस किया है तो देखिए सवाल ये है कि अभी और्टीजान्स में एक जॉब मेला रखा गया प्राइवेट जॉब मेला पुरानी हवेली पर अच्छी चीज़ है हम उसके खिलाफ नहीं है लेकिन मैं इसमें दो तीन बातें आपको बताऊं के एक तो गॉर्नमेंट का जॉब और प्राइवेट सेक्टर में जमीन और आस्मान का फर्ख होता है अब मैं उसमें और आगे ज्यादा में नहीं जाना चाहरा हूँ बस इतना ही बता रहा हूँ कि ये प्राइवेट सेक्टर में जो होता है तो इसमें आपको आजकल के जमाने में तो ना उसकी कोई टाइम होती है चाहे रात को करो सब्बेरे करो कुछ भी करो तो दूसरी बत ये है कि पुराणी हवेली पर एक जाब मेला रखा गया प्राइवेट जाब मेला तो देखें मेरा सवाल ये है कि आप सरकार में आपकी हिस्सेदारी हुकूमत में आपकी भाग्यदारी को आप खुदी विड्रा कर रहे है याने आपको कोई सरकारी मदद नहीं मिली आपको कोई गार्नमेंट जॉब का कोई एशॉरेंस नहीं मिला तो मेरा सवाल ये है कि तो इसमें मजलिस का क्या काम है मजलिस का काम इतना ही हो गया है कि भाई सरका मिछा दो और अगर उन्हों आपके सामने आते हैं तो उनको फूलों का हार पिना दो नहीं तो फिर कोई कुछ भी एक तखारीब रखो और सिटीम में पुरा नहेविली पर मजलिस वारों को बुलाओ पांच पांच छेच्छे को एक साथ बुलाओ बुला के उनको फूलों के हार पिनाओ तो भी मजलिस का काम अगर सिर्फ सड़क बिछाना है तो फिर ये तो सदर्राज में भी हो जाता प्रेसिडेंट रूल गवर्नर रूल में भी ये काम सड़क बिछाना लाइट के गोले लगाना महरम के इंतिजामाद, बोनाल के इंतिजामाद, विनायका चतुरती, गनिश प्रोसेशन के इंतिजामाद ये तो गवर्नर राजभवन से भी बैटके कर देते तो अब आप जो है यानि आप खुद अपने पहर पीछे खींच रहे हो तो फिर डूपती नहीं आपको कौन बचाएगा भई सड़क बिछाना, लाइट के गोले लगाना ये बुनियादी बात है, बिल्कुल बेसिक है ये कोई भी गाओं में हिंदुस्तान के नहीं, हमारे देश के नहीं कोई भी दुनिया के कोई भी गाओं में वो हो जाता मजलिस ने उल्ड सिटी को खरसदार, किराएदार और बेरोज़गार बना दिया